कुछ तो राबता है इन वादियों से हमें, वरना यूं ही नहीं सुकूँ मिलता, यहां इन पहाडों में आकर हमें। शिमला एक ऐसी जगह जो ब्रिटिशस को इतनी पसंद आई थी कि इंडिया में ब्रिटिश रूल के टाइम पर उन्होंने इसे इंडिया की समग कैपिटल बना दिया था। इस वीडियो में कार्फी इंफर्मेशन मिल जाएगी। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को पूरा देखने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले बात कर लें इस ब्यूटिफुल हिल स्टेशन के कुछ फैक्ट्स के बारे में जिसे कुईन ओफ हिल्स भी कहा जाता है। जब भी आप शिमला आएंगे तो आप देखेंगे कि शिमला की ब्यूटि अपने टाइटल कुईन ओफ हिल्स को टोटली जस्टिफाई भी करती है। 1864 में जब इंडिया ब्रिटिश रूल के अंडर था तब उस टाइम की गवर्मेंट ने शिमला को इंडिया की समर कैपिटल डिक्लेयर कर दिया था। इंडिपेंडेंस के बाद शिमला को केपिटल बना दिया गया था उस टाइम की पंजाब स्टेट का और उसके बाद शिमला केपिटल बनी beautiful hill state हिमाचल प्रदेश की अब भी आप शिमला विजिट करेंगे तो आपको यहाँ पर शाक्रिटेक्चर की बहुत सारी बिल्डिंग्स देखने को मिल जाएंगी जिसे हिमाचल प्रदेश गवर्मेंट ने बहुत अच्छे से रिस्टोर और प्रिजर्व करके रखा है अब बात कर लेते हैं कि आप शिमला कैसे पहुंच सकते हैं तो शिमला पहुंचने का बेस्ट साइड डिकलेयर कर दिया था कालका से शिमला की जर्नी अब ट्वाइट ट्रेन में 5-6 घंटे में पूरी कर लेंगे और आपकी ये जर्नी बहुत सारी टनल्स और करवी रिल्वे ट्रैक्स के थ्रू होते हुए गुजरेगी शिमला का रिल्वे स्टेशन मॉल रोड के काफी नजदीक है तो टॉय ट्रेन में शिमला आने पर आपको कोई एडिशनल टैक्सी नहीं करनी पड़ेगी और आप मॉल रोड के लिए रिल्वे स्टेशन से डारेक्टली वॉग करकर पहुँच सकते हैं डेली से बाइ रोड आप शिमला साथ से आठ घंटे में इजिली पहुँच सकते हैं डेली के कश्मीरी गेट आएस बीटी से आपको शिमला के लिए HRTC और हिमाचल टूरिजम की फ्रिक्वेंट वॉल्वो वसिस मिल जाएंगी अगर आप भी हिमाचल प्रदेश या शिमला घुमने का प्लैन बना रहे हैं और आपके माइंड में कोई क्वेस्चन है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप अपना क्वेस्चन पूछ सकते हैं तो अब बात कर लेते हैं कि अगर आप शिमला आए हैं तो आप कहा कहा घुम सकते हैं और यहां की बेस्ट बात ये है कि ये एक टोटली वहिकल फ्री जोन है और यहांपर किसी भी गाड़ी की एंट्री अलाउड नहीं है इसलिए आप यहाँ पर सिटी ट्राइफिक की हसल बसल को छोड़ कर खुबसुरत नजारों को देखते हुए बस अपने माइंड को रिलेक्स करते हुए वॉक कर सकते हैं मॉल रोड और रिज के आसपास आपको इंशिन ब्रिटिश आर्किटेक्चर की बहुत सारी बिल्डिंग्स देखने को मिल जाएंगी जिने बहुत ही अच्छे वे में रिस्टोर और प्रिजर्व करके रखा गया है रिज पर ही आपको क्राइस चर्च भी देखने को मिलेगा जो कि नॉर्थ इंडिया का सेकिंड ओल्डेस चर्च है क्राइस चर्च के अलावा आपको प्रिटिश आर्किटेक्चर की बहुत सारी और पुरानी बिल्डिंग्स भी देखने को मिलेंगी जैसे की वाइसरीगल लॉज, गवर्नर हाउस और रेल्वे बोर्ड बिल्डिंग यह शिमला का स्केंडल पॉइंट है और इसकी हिस्ट्री से रेलेवेंस कुछ इस टाइप से है महराजा अफ पट्याला को बिटिश वाइसरोय की बेटी से प्यार हो गया था और इसी जगा से 1892 में वो उन्हें ले गए थे इसलिए इसे स्केंडल पॉइंट भी कहा जाता है हिमाचल प्रदेश की वेरियस लोकेशन का रेगुलर अपडेट अगर आप चाहते हैं तो आप हमें इस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन वॉक्स में होगा मॉल रोड के अलावा आप मॉल रोड के साथ ही लकड बजार और लोर बजार में शॉपिंग भी कर सकते हैं मॉल रोड पे आपको बहुत सारे कैफेज, बेकरीज और कॉफी कॉर्नर्स भी मिल जाएंगे जहां पे बैठ के आप अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं मॉल रोड पे आपको बहुत सारी एंशेंट हेरिटेज शॉप्स, बुक शॉप्स और सोवेनियर शॉप्स मिल जाएंगी जो ब्रिटिश टाइम से आज तक चली आ रही है जब भी आप शिमला में होंगे तो आपको एक चीज याद रखनी है कि इवनिंग के टाइम पर आपको रिज पर ही प्रेजन्ट होना है क्योंकि यहाँ का संसेट का व्यू बहुत ही मैसमेराइजिंग होता है और यहाँ पे पिक्चर्स क्लिक करना तो बनता ही है सब विजिट करने के बाद आप निकल सकते हैं जाखू टेंपल की तरफ जाखू टेंपल पहुँचने के लिए आप मॉल रोड से ही ट्रेक कर सकते हैं और 45 मिनिट्स का एक फिटनेस चैलेंज भी ले सकते हैं या फिर आप कारखी ड्राइफ करके जाखू टेंपल भी पहुँच सकते हैं मॉल रोड से जाखू पहुचने का एक और वे है जाखू रोपवे के थुरुआना जाखू रोपवे की कॉस्ट वन साइड के लिए 250 रुपीज है और दोनों साइड के लिए 470 रुपीज है जाखू टेंपल जाखू पीक पर लोकेटिड है और जाखू पीक में शिमला का हाइस पीक भी है और ये 8,050 फीट की एलिवेशन पर है जाखू में भगवान श्री हनुमान जी की 108 फीट उन्ची मूर्ती भी है और ये एक सच में बहुत ही अदबुद नजारा है रामाइण के अनुसार जाखू टेंपल की ये मान्यता है कि जब यूद चल रहा था और लक्षमन जी गायल हो गए थे तब हनुमान जी जब संजीवनी बूटी ढूड़ने के लिए हिमालिया की योड निकले थे तो उन्होंने जाखू टेंपल पर कुछ देर विश्राम किया था जाखू मंदिर में हम हनुमान जी के पाउंचिन के दर्शन भी कर सकते हैं जाखू टेंपल से शिमला सिटी के बहुत अच्छे व्यूज देखने को मिलते हैं बट जब भी आप जाखू आएं तो आपको एक चीज़ से सावधान रहना है वो है यहां के बंदर आपको अपना समान थोड़ा बचा के रखना है क्योंकि यह बंदर समान चीन कर ले जात जिसे वाइस रिगल लॉज नाम से भी जाना जाता है क्योंकि उस टाइम के ब्रिटिश वाइस रॉय यहीं पर रहते थे और इंडिया की पार्टीशन की मीटिंग्स जिने हम सेकिंड राउंटेवल कॉन्फरेंस नाम से भी जानते हैं वो यहीं पर हुई थी यह है पिटर हॉफ और पिटर हॉफ में इंडिया के साथ वाइस रॉय और बहुत सारे गवर्नेर जेनरल आफ इंडिया भी रहे थे यह सब शिमला की मस्ट विजिट प्लेसिस थी और जब आप इन जगाओं को देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि शिमला की इंडिया की हिस्टरी में कितनी रेलेवेंस थी अब्रॉय ग्रूप का फर्स्ट होटल अब्रॉय सीसिल भी शिमला में ही था जो भी आप अपने सामने देख रहे हैं तो ये शिमला की इस वीडियो का एंड है उमीद है आपको इसे काफी इंफॉर्मेशन मिल गई होगी अगर फिर भी आपके माइन में शिमला या हिमाचिल प्रदेश से रिलेटिड कोई भी क्वेरिज है तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपना क्वेस्चन पूछ सकते हैं और इस चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को भी लाइक जरूर करें